नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप लोग स्पेशल ज्योतिष दिशा सत्य की राह, आपके साथ मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड। एक नई जानकारी टिकटॉक पे मिलेंगे। टिकटॉक बहुत हल्की फुल्की मस्ती के साथ रहेगा ज्योतिष वहां पर भी, लेकिन मस्ती के साथ। तो अगर आप लोग टिकटॉक पे हैं तो फॉलो कर सकते हैं। आज जानकारी मेष से लेकर कर्क तक की दिसंबर महीना, 1 दिसंबर से लेकर के 31 दिसंबर तक मेष से लेकर कर्क वालों के साथ क्या कुछ होने जा रहा है, आइए सबसे पहले बताते हैं। 1 दिसंबर को सूर्योदय के समय पर ग्रहों की स्थिति क्या रहेगी। वृश्चिक राशि में बृहस्पति, बुध, सूर्य एक साथ रहेंगे। शनि धनु में, मकर का केतु मंगल कुंभ राशि में, राहु कर्क में रहेंगे और चंद्रमा सिंहस्थ रहेगा और चंद्रमा का नक्षत्र रहेगा उत्तरा फाल्गुनी प्रथम चरण, जो कि सूर्य का ही नक्षत्र है। शुक्र तुला में रहेंगे। मेष, मेष वालों के लिए शिक्षा के मामले में थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ेगा, थोड़ा संघर्ष करना पड़ेगा, मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा, स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देना पड़ेगा दिसंबर महीने में। व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी तो नहीं कही जा सकती, लेकिन फिर भी आमदनी होती रहेगी, निर्वाह योग्य आय के साधन बनते रहेंगे। अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो एक छोटे से परिवर्तन की उम्मीद की जा सकती है 22 दिसंबर के आसपास में। अगर हम मैरिड लाइफ की बात करते हैं मेष वालों के लिए दिसंबर महीने में, तो मैरिड लाइफ में उठापटक कम होगा, अच्छी बात है। मेष राशि वालों के लिए लव लाइफ अच्छी रहेगी, ठीक ठाक रहेगी। 18 से 24 के बीच में कुछ दिक्कत हो सकती है लव लाइफ में मेष वालों के लिए दिसंबर महीने में, बाकी टाइम ठीक रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से मेष वालों का सामान्य फल मिलने वाला है दिसंबर महीने में। वृषभ राशि, वृषभ राशि की स्थिति, शिक्षा का स्तर बहुत अच्छा रहेगा। दिनांक 10 दिसंबर से लेकर के 18 दिसंबर के बीच में कोई एग्जाम होगा तो आप क्वालिफाई कर लेंगे। व्यापार, वृषभ राशि का दिसंबर महीने में व्यापार अच्छा चलेगा। व्यापार में बड़े फैसले ले सकते हैं, व्यापार में साझा जोड़ सकते हैं, लोन सैंक्शन हो जाएगा। प्राइवेट सेक्टर, बॉस के साथ तालमेल इस महीने में अब ठीक होने जा रहा है 7 दिसंबर के बाद। लव लाइफ और मैरिड लाइफ कंबाइंड अगर हम देखें तो स्थिति बहुत अच्छी कही जा सकती है, सामान्य नहीं, सामान्य से बहुत ऊपर। कहीं कोई रुकावट नहीं, कहीं कोई समस्या नहीं, कहीं कोई दिक्कत, कोई किल्लत, कोई परेशानी नहीं।
न मैरिड लाइफ में न लव लाइफ में। हेल्थ इशू, आंख और पेट की दिक्कत परेशान कर सकती है। नेक्स्ट मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों की शिक्षा नहीं ठीक रहेगी, स्वास्थ्य गड़बड़ होगा जिससे शिक्षा प्रभावित होगा। 8 दिसंबर से लेकर के और 14 दिसंबर के बीच में कुछ मिसहैपनिंग्स हो सकती है। मिथुन राशि वालों को बड़े रिस्क, बड़ी यात्राएं, लंबी यात्राएं अवॉइड करनी होंगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से कोई बिग डिसीजंस ना लीजिएगा, यहाँ पर भी द्वितीयस्थ राहु परेशान कर सकता है। जैसे चल रहा स्मूथ शांति के साथ चलने दीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर फिर भी ठीक है, यहाँ नई नौकरी की संभावनाएं बन रही हैं या फिर सेम जगह पर प्रमोट भी हो सकते हैं 22 दिसंबर के बाद। सरकारी नौकरी की स्थिति बहुत अच्छी तो नहीं कही जाएगी, लेकिन बॉस के साथ तालमेल बैठा पाने में आप पूरी तरह से सक्षम होंगे। बॉस आपसे प्रसन्न होगा, बॉस आपके साथ अच्छा वक्त बिताएगा। नेक्स्ट मैरिड लाइफ। मिथुन राशि वालों की मैरिड लाइफ की स्थिति एक दूसरे के प्रति अविश्वास से शुरू होगी। आप भरोसा ना करो, पत्नी भरोसा ना करे। इस पूरे महीने इस चीज़ को लेकर के आपको सावधान रहने की आवश्यकता, भरोसा बनाए रखिएगा, बाकी देखा जाएगा। मैं बैठा हूँ। लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। अगर आपका ब्रेकअप लास्ट मंथ हुआ था तो इस मंथ आपके जीवन में कोई नया प्रवेश हो सकता है, और अगर पहले से ही लव लाइफ अच्छी थी तो आप उसको मैरिड लाइफ के लिए आगे प्रोसीड कर सकते हैं। हेल्थ इशू मिथुन राशि वालों के लिए अगर देखा जाए तो छठे में सूर्य बुध बृहस्पति बैठे हैं, तो लीवर से संबंधित और पेट स्किन से संबंधित प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। और लास्ट कर्क राशि, इसके बाद उपाय बताएंगे दिसंबर महीने का। कर्क राशि वालों के लिए शिक्षा का स्तर बहुत अच्छा रहेगा, उलझने दूर कर लेंगे आप, पारिवारिक स्थितियां सामान्य हो जाएंगी और शिक्षा में आपका मन लगेगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो 7 8 9 10 दसम भाव में मंगल की स्थिति एकादश ठीक है, अच्छा है। यहाँ रुपए फंस सकते हैं, बाकी कोई समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा समय है आपके लिए, आप नया रिस्क ले सकते हैं, बड़ा रिस्क ले सकते हैं। सरकारी नौकरी, वाणी पर संयम रखिएगा, बॉस की बात मानते रहिएगा। 12 तारीख के बाद समय आपके अनुकूल नहीं है। दाम्पत्य जीवन, दाम्पत्य जीवन में उठापटक यूं ही चलता रहेगा जैसे लास्ट मंथ में था, थोड़ा सा बाहरी लोगों का हस्तक्षेप कम हो जाएगा। लव लाइफ अच्छा है, कहीं से दिक्कत नहीं है, आप अपने आप को सुधारें, बाकी चीज़ें सब अपने आप सामान्य हो जाएंगी। हेल्थ इशू क्रिएट तो होगा, लेकिन उस पर आप अंकुश लगा लेंगे, हमारे उपायों का असर दिखेगा। सात्विक रहिएगा। क्या उपाय करें मेष से लेकर कर्क तक वाले? उपाय के लिए आपको कोई चांदी का आभूषण लेकर के छोटा सा अपनी श्रद्धा के अनुसार 10, 20, 50 रुपए का जाके शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिएगा। पूरी तरह सात्विक रहना है, नॉनवेज नहीं खाना है और जिसको पत्थर मैं कहता हूँ नग पहने होंगे तो निकाल फेंकिएगा, जरूर आपके लिए पॉजिटिव रहेगा। मिलेंगे अब नए साल में नई जानकारियों के साथ। नई प्लेलिस्ट है ब्लास्टिंग 2019, देख लीजिएगा, अच्छा लगेगा। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबके इस प्यार के लिए। हमें अनुमति दीजिएगा। जल्दी से जयपुर, मुंबई, पूना तीन जगह के अपॉइंटमेंट दिसंबर महीने में है, तो इन तीन जगहों पे रहने वाले लोग अपॉइंटमेंट अपना बुक कर लें। और 13 जनवरी से 19 जनवरी कुंभराज प्रयाग, चलो कुंभ चले। नमस्कार, श्री राधे।